काली भगवान और कल की अवतार की कहानी जटे और बहुआयामी है, जिसमें विभिन हिंदू परमपराओं में विभिन व्याख्याएं और मान्यताएं हैं। यहां कहानी का एक सरलीकृत संसकरण दिया गया है, काली उग्र देवी को अकसर विनाश और परिवर्तन के साथ जोड़ा जाता है। या ब्रहमा को संदर्भित करता है, जिसे अकसर विष्णू, शिव या अन्य देवताओं के रूप में व्यक्त किया जाता है। विश्णु को ब्रहमांड का संरक्षक माना जाता है और माना जाता है कि ब्रहमांड ये व्यवस्था को बनाए रखने के लिए उन्होंने विभिन अवतार लिए है कलकी अवतार भगवान विश्नु का दस्वा और अंतिम अवतार है, जिसके बारे में भविश्यवानी की गई है कि वह कलियुग वर्तमान युग के अंत में प्रकट होगा और धर्म के एक नए युग की शुरुवात करेगा कलकी को एक दिव्य योध्धा के रूप में वर्नित किया गया है, जो एक सफेद घोडे पर सवार होगा और एक ज्वलन्त तलवार चलाएगा वह बुराई को नश्ट करेगा और प्रित्वी पर धर्म, धार्मिक्ता को बहाल करेगा कली, भगवान और कलकी अवतार के बीच का संबंध जटिल और अकसर आपस में जुड़ा हुआ है कुछ व्याख्याओं से पता चलता है कि कलकी अवतार के आगमन का रास्ता साफ करने के लिए काली की विनाशकारी शक्ती आवश्यत है अन्य लोग काली को दिव्यस्त्री उर्जा की अभिव्यक्ती के रूप में देखते हैं जो कलकी अवतार को उनके मिशन में समर्थन और शक्ती प्रदान करती है यह ध्यान रखना महत्वपून है कि यह कहानी की केवल एक व्याख्या है और हिंदु धर्म के भीतर कई अन्य द्रिश्टिकोन और मान्यताएं हैं विशिष्ट विवर्ण और प्रतीकवाद विशेश परंपराया सम्प्रदाय के आधार पर भिन हो सकते हैं